हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि अगर आपके पास Wagonr है तो उसमें आप किस तरीके से जो नंबर प्लेट के ऊपर लाइट लगा हुआ होता है उससे घर पर ही चेंज कर सकते हो। और ये वीडियो बनाने का एक कारण है कि ये इंस्टॉलेशन दिख, जितना दिखता है उतना सिंपल है नहीं, ठीक है दोस्तों। इसमें आपको थोड़ा प्रोसीजर्स फॉलो करने पड़ते हैं, उसके बाद ही आप ये जो नंबर प्लेट लाइट्स है उन्हें चेंज कर सकते हो। और ये नंबर प्लेट लाइट चेंज करने के लिए आप देख सकते हो जो लाइट है उसके ऊपर एक प्लास्टिक का कैप लगा हुआ होता है। अगर हम डायरेक्टली उसे इस तरीके से खोल के लाइट निकालने का ट्राई करें तो वो नहीं निकलता है दोस्तों, ठीक है। उसके लिए हमें ये जो क्रोम प्लेट लगा हुआ होता है जिसके ऊपर Wagonr लिखा हुआ होता है उसे खोलना पड़ता है, उसके बाद ही हम जो लाइट है उसे बाहर निकाल सकते हैं। इसीलिए मैं ये वीडियो बना बना रहा हूँ ताकि अगर आपके पास Wagonr है तो आपको ये प्रोसेस पता चल जाए कि किस तरीके से आप अपने कार के अंदर जो नंबर प्लेट लाइट होता है उसे चेंज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को अब हम शुरू करते हैं। तो नंबर प्लेट लाइट जो है उसे रिप्लेस करने के लिए हमें कार के अंदर जाना होगा दोस्तों, ठीक है। और उसके बाद ये जो सीट्स है उसे हमें फोल्ड करना होगा क्योंकि हमें डिक्की के अंदर एक्सेस चाहिए। तो दोस्तों बहुत बार मेरे वीडियोस थोड़े लंबे हो जाते हैं क्योंकि मेरा एक मेन मोटिव ये है कि मैं जो भी दिखाऊं वीडियो में वो पूरा डिटेल में हो, ताकि जो भी मेरा वीडियो देख के अगर अपने गाड़ी के ऊपर अपने बाइक के ऊपर काम करना चाहे तो उसे कोई भी परेशानी ना हो दोस्तों, ठीक है। इसी वजह से मेरे वीडियोस थोड़े लंबे हो जाते हैं। तो आप देख सकते हो हमने प्रॉपरली एक्सेस डिक्की में ले लिया। उसके बाद आप देख सकते हो ये ब्लैक कलर का पार्ट जो डिक्की के ऊपर लगा हुआ है उसे, या फिर इसे हम गत्ता भी कहते हैं बहुत लोग, जो ब्लैक कलर का गत्ता लगा हुआ है इसे हमें खोलना होगा। तो उसे खोलने के लिए आप देख सकते हो इस तरीके का यहाँ पे आठ से नौ प्लास्टिक के लॉक्स लगे हुए हैं। ये बहुत ही आसानी से खुल जाते हैं। आपको मैं दिखाने वाला हूँ कि आप किस तरीके से उसे खोल सकते हो। तो उसके बाद आपको एक सीज़र या फिर एक स्क्रू ड्राइवर लेके जो पॉइंटेड हो उसे ये जो लॉक है उसके बीच में एक प्लास्टिक का मेन लॉक होता है उसे अंदर की तरफ पुश कर देना कुछ इस तरीके से। तो उससे होता यह है कि लॉक जो है वो रिलीज़ हो जाता है, ठीक है। आप देख सकते हो इस तरीके से आसानी से आप लॉक को रिलीज़ करके जो ये गत्ता होता है उसे हम बाहर की तरफ खींच लेंगे आसानी से कुछ इस तरीके से। आपको और एक बार दिखा देता हूँ मैं, आप देख सकते हो ये आसानी से बाहर आ रहा है अभी।
ठीक है। तो गत्ते को हम इस तरीके से निकाल के साइड में रख देते हैं। तो गत्ते को हमने साइड में रख लिया है। इसके बाद और एक यहाँ पे प्रोटेक्टिव लेयर होता है जो कि प्लास्टिक का होता है, और ये जो ब्लैक कलर का जो आपको दिख रहा है ये गम टाइप है, इसके सहारे ये जो बॉडी है उसके उसके ऊपर लगा हुआ होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये च्युइंगम की तरह होता है। अगर हम इसे खींचेंगे तो ये च्युइंगम की तरह मतलब निकलने लगेगा और वापस हम उसी को यूज़ कर सकते हैं चिटकाने के लिए, मतलब वहाँ पे लगाने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो आपको खींच के जो ब्लैक कलर का रबर टाइप सीलेंट होता है उसे हमें कट करना है ब्लेड लेके। आपको प्लास्टिक को नहीं कट करना है, आपको इस तरीके से खींच के उस जो ब्लैक कलर का जो रबर, रबर टाइप है, जो रबर टाइप है उसे आपको कट कर लेना है कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हो। तो ये प्रोसेस मैं पूरा कंप्लीट कर लेता हूँ और मुझे जितना ज़रूरत है उतना मैं इस प्लास्टिक को खोल लेता हूँ ताकि हमें एक्सेस मिल जाए, जिससे कि हम वो क्रोम जो लगा हुआ है उसे हम आसानी से खोल पाएँ। ठीक है दोस्तों, तो कुछ इस तरीके से आपको प्लास्टिक को बाहर खींच के जो ब्लैक कलर का गम है उसे प्रॉपरली कट कर लेना है। आपको मैं कैमरा थोड़ा नज़दीक ले जाके दिखाता हूँ, आप देख सकते हो ऐसे आसानी से आपको इसे कट कर लेना है। ठीक है, तो अब हमने पूरी तरीके से जितना हमें ज़रूरत था उतना हमने इस ब्लैक कलर के गम को कट करके प्लास्टिक को ओपन कर लिया है। अब हमें जो एक्सेस है बूट के अंदर वो प्रॉपरली मिल गया है। तो जो क्रोम है वो टोटल चार नट है, उसके सहारे हमारे जो डिक्की है उसके साथ अटैच है। ठीक है दोस्तों, तो इस चारों नट को हम लूज़ कर लेंगे और इसे लूज़ करने के लिए आपको टेन एम एम का कोई भी स्पैनर लगेगा या फिर टी स्पैनर या फिर पकड़ से भी आप इसे आसानी से लूज़ कर सकते हो। तो मेरे पास टी स्पैनर है तो उससे मैं आसानी से कुछ इस तरीके से इसे लूज़ कर लूँगा। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से मैं टोटल चारों के चारों नट को लूज़ कर लेता हूँ। और इसी तरीके से आपको जो बाकी के तीन नट है उसे भी दोस्तों लूज़ कर लेना है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अभी तक आपको पसंद आया होगा और आप मेरे वीडियो से खुद को कनेक्ट कर पा रहे होंगे। ठीक है दोस्तों, तो अगर ऐसा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अगर आपने मेरे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है तो इस वीडियो को लाइक करे बिना ना जाना और अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर करना दोस्तों। ठीक है, तो आप देख सकते हो हमने चारों के चारों जो नट है उसे लूज़ कर लिया है। अब हम गाड़ी की बाहर की तरफ चलते हैं और जो क्रोम है उसे हम निकाल लेते हैं। अब हम गाड़ी के बाहर की तरफ आ गए हैं। अब जो क्रोम है उसे हमें बाहर की तरफ खींचना है, हमें उसे पुल करना है बाहर की तरफ और आसानी से निकल जाता है। आप देख सकते हो टोटल यहाँ पे दो लाइट लगे हुए हैं और उसके ऊपर एक प्लास्टिक का कैप भी लगा हुआ है। और सबसे इम्पोर्टेंट रीज़न ये क्रोम खुलने का यही था कि ये प्लास्टिक का कवर जब तक क्रोम इसके ऊपर लगा हुआ होता है ये प्लास्टिक का कवर खुलता नहीं है दोस्तों।
और जब तक ये प्लास्टिक का कवर नहीं खुलता है तब तक हम ये जो लाइट है उसे चेंज नहीं कर सकते हैं। ये टी टेन लाइट है और इसे निकालने का एकदम आसान तरीका ये है कि आप इसे बाहर की तरफ खींच लें, ये निकल जाता है आसानी से। आपको मैं दूसरे लाइट की तरफ ले जाता हूँ और वहाँ पे दिखाता हूँ आपको। ये जो प्लास्टिक का कैप है उसे खोलने के लिए इसे एंटी क्लॉकवाइज घुमाना होता है। आप देख सकते हो इसे कुछ इस तरीके से आपको घुमाना होता है। ये देखो ये घूम गया है। अब इसे बाहर निकाल के आप बल्ब को निकाल सकते हो। तो जो बल्ब हम यूज़ करने वाले हैं ये है एलईडी बल्ब। फ़िलहाल मैं ब्लू कलर वाला यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि जो मैंने वाइट कलर का अमेज़ोन से ऑर्डर किया है वो अभी तक आया नहीं है और आज मुझे टाइम मिल गया था वीडियो बनाने के लिए, तो मेरे पास जो घर में पड़े थे वो मैं एलईडीज़ फ़िलहाल यूज़ कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए, ठीक है। तो ये ब्लू कलर का एलईडीज़ है और आपको ध्यान रखना है कि आप इस तरीके का जो फ्लैट हेड वाला एलईडी है वही यूज़ करें। अगर आप नॉर्मल पार्किंग एलईडी बल्ब यूज़ करोगे तो जो ऊपर का प्लास्टिक का कैप है वो नहीं लगेगा दोस्तों। आपको इस तरीके का जो फ्लैट हेड वाला एलईडी पार्किंग बल्ब आता है उसी को यूज़ करना है, ठीक है। और जो अमेज़ोन का बाइंग लिंक है इसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दे दूँगा। तो दोनों बल्ब हमने लगा लिए, अब हम इसे चेक कर लेते हैं। ये फ़िलहाल टेम्पररी मैंने वीडियो बनाने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि जैसे ही मेरा वाइट कलर का एलईडी बल्ब आ जाता है तो इसकी जगह मैं उसे लगाने वाला हूँ। तो ये जो प्लास्टिक का कैप है इसे लगाने का एक ट्रिक है, जो ये ब्लैक कलर का पॉइंट है इसे हमें नीचे की तरफ रखना है और उसके बाद उसकी जगह पे इसे प्रेस करके हमें इसे क्लॉकवाइज घुमा देना है। तो ये आसानी से कुछ इस तरीके से लग जाता है। तो दूसरी तरफ भी हम इसे लगा लेते हैं। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमें इसे इसकी जगह पे प्लेस करके जो पॉइंट है उसे नीचे फेस करके इसे क्लॉकवाइज घुमा के टाइट कर देना है। तो दोनों हमारे जो बल्ब है वो लग चुके हैं, उसके ऊपर जो प्लास्टिक का कैप है वो भी लग गया है। तो इसके बाद हम इसके ऊपर क्रोम लगाने का काम करते हैं। तो हम अंदर की तरफ आ चुके हैं। जैसे हमने क्रोम को निकाला था उसी तरीके से हमें क्रोम को अंदर की तरफ पुश कर देना है और ये चारों के चारों जो बोल्ट है उसे टाइट कर देना है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको चारों के चारों नट टाइट कर लेने हैं और उसके बाद जो प्लास्टिक का शीट हमने निकाला था उसे भी उसकी जगह पे चिटका देना है। तो जो ये लॉक है इसमें से आपको जो बीच का पार्ट है वो निकाल लेना है और गत्ता लगाने के बाद सबसे पहले जो ऊपर का प्लास्टिक का जो लॉक है उसे लगा के उसके बाद जो अंदर का पिन है उसे आपको अंदर इस तरीके से प्रेस करना है। तो ये प्रॉपरली अपनी जगह पे लॉक हो जाता है। इस तरीके से हम सब लॉक लगा लेंगे। आपको मैं और एक दिखा देता हूँ ताकि आपको लॉक लगाने में आसानी हो। वो आप देख सकते हो हमने पहले ऊपर का प्लास्टिक पार्ट लगाया, उसके बाद अंदर का जो पतला पिन होता है उसे हम अंदर पुश कर दिया है। तो अब मैं आपको इसका नाइट व्यू दिखाता हूँ।
आप देख सकते हो मतलब एक नंबर आउटकम आ गया है दोस्तों इसका। और जो वाइट कलर का एलईडी मैं बोल रहा था, जो मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था और जो आने में थोड़ा डिले हो गया, वो ये वाला एलईडी है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दे दूंगा, आप इसे आँख बंद करके आराम से बाय कर सकते हो। इसका आउटकम बहुत ही अच्छा है दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आपको बस सिंपल सा ये काम करना है कि आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों से शेयर करना है। So see you in next video दोस्तों।